गाईज वेलकम ओन एडू टेक्नो मित्रा चैनल आपके अपने चैनल एडू टेक्नो मित्रा पर स्वागत है आज का सेशन है एज बेस्ट कुश्चन का सबसे पहले हम एज बेस्ट कुश्चन के कंसेप्ट डिस्कुस करेंगे एज बेस्ट कुश्चन अगर एज डिफ्रेंस जो है एज डिफ्रेंस विल भी सेम विल भी सेम चैनल प्रेजेंट हो अभी वर्तमान आईउ या पांच साल पहले की बात करें या पांच साल बात की बात करें एज डिफ्रेंस सेम रहेगा मालो वर्तमान आईउ किसी की पांच है और दूसरे की दस है तो दोनों में डिफ्रेंस जो है डिफ्रेंस है फाइव इयर्स का अब वो पांच साल बात आफ्टर फाइव इयर्स 5 पलस 5 होगा और इदर 10 पलस 5 हो गया यह 10 होगी यह 15 होगी तो age difference 5 भी रहेगा ratio change हो जाएगी देखो यहाँ ratio 1 ratio 2 थी और यहाँ पर 2 ratio 3 होगी लेकिन age difference होगी 5 year का है अगर माल लो 3 year पहले 3 year से ago 3 years ago की बात करेगा तो 5 में 3 years ago 5 minus 3 2 हो गया और 10 में से 3 years ago 7 हो गया और यहाँ पर ratio होगी 2 ratio 7 लेकिन difference जो है 2 कर 5 का difference दो कर 7 का difference होई 5 5 year है और वर्तमान से इदर जाएंगे तो age पलस होगी और वापीस जाएंगे पहले जाएंगे past में तो minus होगी अगर हम past से past से वर्तमान में जाएंगे तो age पलस होगी और उसके बाद अगर हम future में जाएंगे तो age पलस होगी और अगर हम उल्टा चलते हैं future से चलेंगे present में तो age minus होगी और इसमें past में जाएंगे तो age minus होगी इन point का आप लोगों को ध्यान रखना है और इसके अलावा जो आज question हमें solve करेंगे उसमें एक formula लगेगा वो formula है मालो age निकालनी है हमने a की age निकालनी है तो a है जो उसका factor गरेशों में ओ लेना है और number n n का मतलब है number of years कितने साल बाद कह रहा है या कितने साल पहले कह रहा है यह number of year होगे और आगे हमने लेना है difference new ratio का एक ratio पहले दी होगी और एक ratio बाद में वो change दिखाएगा और इसको हमने divide करना है जो दो ratio है उन दो ratio का difference लेना है उन दो ratio का difference of product cross product of both ratio दोनो ratio के product का cross product का difference निचे लेना है वो आपकी age आजाएगी आपको ज़्यादा कुछ solve करने की ज़रूरत नहीं है अब हम करते हैं पहला question राम और श्याम की आयू का नुपात एक ratio पाँच है और साथ वर्ष बाद आयू का नुपात तीन रेसो आठ होगा उनकी वर्तमान आयू क्या है ये आपकी present की दे रखी है present की रेसो है present की रेसो राम और ये श्याम एक रेसो पाँच है और साथ साल के बाद after seven years आपने एज निकालनी यानि फ्यूजर की पूसरा है तो ज्यादा होगी एज अब इसमें वो formula मैंने आपको पताया था तो इसमें दोनों की निकालनी है हम राम की निकालते हैं राम की एज होगी इसका हमने ये factor लेना है इसका factor एक है इसको multiply करना है number of year साथ साल बाद कह रहा है और जो नई ratio है नीव ratio है three ratio eight three ratio eight है ये after seven year इनका difference लेना है तो आठ में से हम तीन गटाएंगे तो पांच होगे ये पांच है और इसको हमने divide करना है cross product यानि इसका product और इसका product तो ये 15 हो गया इधर eight हो गया तो इनको ये बड़ाबर seven हो जाएगा आपका seven года से seven गट गया तो राम की एज है राम की राम की एज बड़ाबर है five year तो शाम की एज शाम की एज पांच गुना होगी है एक ratio पांच है ट्वंटी फाइव यह यह आपका अंसर है आप वैसे अगर option से भी देखो तो यह एक ratio पांच में है लेकिन एक ratio पांच में एक और अंसर आ गया तो आप ऐसे option से नहीं निकाल सकते, आपको ऐसे ही निकालना पड़ेगा, इसी question को अगर हम traditional method से निकालते, तो आपको x माननी पड़ती, राम की age लेते आप x, श्याम की age लेते 5x, और after 7 year, ये राम हो जाता, x plus 7, और श्याम हो जाता, 5x plus 7, क्योंकि future की बात कर रहा है, तो plus होईगा, फिर हम इसको ratio में करते, x plus 7, और upon में 5x plus 7, ब्रावर है, 3 बटे 8, इसका हम cross multiplication करते, तो ये होता, 15x plus 21, ब्रावर है, 8x plus 56, इसको इदर लाएंगे, 15x minus 8x, ब्रावर है, 56 minus 21, तो 7x ब्रावर है, 35 और x ब्रावर है, 35 divided by 7, 5 years आती, अब इसमें देखो, आपको कितना time लगता, ये concept मैंने बनाया है, ये concept यहीं से है, आप यहाँ देखोगे न, 15x minus 8x और ये 35, और इसको आपने 7 से डिवाइड किया, तो ये जो 35 है, ये factor है, एक तो 8 minus 3 ब्रावर 5 और ये 7 years, तो अब age निकालनी है, तो इसका एक factor लिखना पढ़ेगा, जैसे राम की age हमने निकाल ली, तो एक उसका factor लिया, और ये नई ratio का difference लेना था, ये यहाँ आ गया, और इदर हमने number of year लेने थे, तो ये 35 के factor से आए, और जो ये निचे आया है 7, ये इनके cross multiplication का difference है, जैसे यहाँ cross multiplication हुआ, 56 मैं ही की गए, 35 और यहाँ पर फेरियन का cross multiplication हुआ था, पंदरा और माइनस 8, जो एक्स के साथ आया था, ये यहाँ से आया है, पंदरा में से 8 हुआ तो 7 होगे, तो इस तरह एक concept मना दिया है, आपने सभी स्वाल को traditional method से ना निकाल के, इस से concept से निकालना है, अगला question है, B has three times age than A, and the sum of their age is 32, ये कहरा है, B की उमर A से तीन गुना है, अगर दोनों की age को जोड़ें तो 32 है, तो simple सा question है, 32 को आप 3 पलस 1 से, 3 पलस 1 से डिवाइड करेंगे, तो ये 4 हो गया, और इस कुशे काटेंगे, 8 आगया, और एट 3 रेशो थीन की, B रेशो A था, ये 3 टाइम्स था, ये 1 टाइम्स था, तो हमने किस की age बतानी है, A की बतानी है, तो इसको आठ, आठ को रेख को गुना करेंगे, तो एट ये अर्स आंसर आ गया, ये आपका राइट आंसर, अगला कुश्चन है, गीता और सीता की आयू का अनुपात 3 रेशो ग्यारा है, तीन और से बाद आयू का अनुपात है, प्रेजेंट अनुपात है, गीता, सीता, 3 रेशो ग्यारा, और आफ्टर, 3 येर, अनुपात हो जाता है, एक रेशो, 3, अब मैंने कंसेट बताया था, किसकी पूछ रहा है, सीता की, तो सीता का फैक्टर ये है, तो S, H बराबर है, इसका फैक्टर 11, इंटू number of year लेने थे, number of year आपके 3 दिये हुए है, ये 3 ले लिया, और difference of है, नीव रेशो, नीव रेशो एक तीन हो जाएगी, तो इसका difference है, 3 minus 1, 2 हो गया, 2, और फिर नीचे लेना थामने, difference of cross product, इनका cross product करो, 11 कारवन का, इनका ये हो गया, और ये इदर हो गया, 11 कारवन का 11 हो गया, और 3 थरी का हो गया, 9, तो ये आपके 2 के बराबर हज़ता है, 2 हो गया, और 11 से 3 दिक उना करो गया, तो 33 year से answer आगया, ये option B में, गाइस, like, share and subscribe the channel, इतना तो अग बनता है कि एक वीडियो को like करो, और channel को subscribe करो, next question, अब ये देखो इसमें, ये father की age दे रखी है, ये father की age है, और इदर, ये son की age है, जो ये difference रह गया है, ये ये 20 years, अब फादर आगे 10 साल और चला गया, फादर यहाँ पहुच गया, ये 10 year है, और ये son भी आगे 10 year, ये यहाँ आगया, ये 10 year, अब ये ये कह रहा है कि जो ये age है, ये son की, मालो x है, तो ये जो फादर की age होगी, यहाँ से लेके, यहाँ तक के, ये 2 x है, और ये जो 10 साल के बाद भी, जो पहले अंतर है, वो 20 years का है, अगर दौनों की age 10-10 साल बढ़ जाएगी, तो भी after 10 years, तो ये difference जो है, ये 20 years का रहेगा, क्योंकि दौनों की बढ़ेगी 10-10 साल, तो अब यहाँ हम लेते हैं, अब x बराबर है 20, अब फादर की 2 x होगी, क्योंकि 2 ratio 1, दुग नी होगी, 2 x बराबर 40 years, लेकिन ये कब होगी, ये after 10 years, और हमने प्रेजेंटेज बतानी है, तो हम इस 40 में से 10 गटा देंगे, तो 30 years आ गया, ये हमारा D answer है, अगला question, लेंगे, ये 7 into number of year लेने हैं, पांच वर्स और नई ratio का difference लेना, नई ratio का difference 1 है, और अपन में, जो 2 ratio हैं, ये 7 ratio 9 और 3 ratio 4, इनका difference लेना है, cross product का, अब 7 चोग 28 और 9 ती है 27, 1 hour, 1 नीचे आएंगे, तो 1 से 1 cancel, 35 years, 35 years, 35 years, ये तो age होगी, मन्जू की, मिश्टेक होगी हमारे से, हमने तो पूजा की निकालनी है, ये मन्जू की age होगी, पूजा की निकालनी है, है, पूजा की age बराबर है, हमने ये 9 लेना था, क्योंकि पूजा बाद में है न, तो ये 9 ratio लेनी थी हमने, 9 into, number of year 5 ही है, और difference cross product का, एक ही आएगा, और ये ratio का difference भी यहाँ, एक ही आएगा, नई रेश होगा, इसका, तो यह आगया हमा, ये ये तो एक तो खतम ही है, इसकी कोई value नहीं, 45 years, तो हमारा ये D answer है, next question, अब ये next question है, देशराज और गंश्याम की आईउ का अनुपाथ 6, 107 और दस वर्ष बाद उनकी आईउ का अनुपाथ 8, 109 हो जाएगा, देशराज की वर्तमान आईउ कितनी है, अब जो present, present ratio है, देशराज, गंश्याम, 6, 107 और after 10 years, after 10 years, 8, 109 हो जाएगी, इनका cross multiplication करेंगे, और उसका difference निकाल लेंगे, तो 8, 7, 56, minus 9, 54, cross difference आगया, 2, अब हम निकालते हैं, देशराज की age, बराबर है, देशराज का factor है 6, 6 into number of year, 10, 10 into current, जो next ratio है, उसका difference है 1, और cross product का difference है 2, इसको 2 से cancel करेंगे, 5, तो answer आगया है, 30 years, 30 years, यह इसमें, यहाँ 0 आएगी, और यह हमारा option होगा, इस तरह हम, इस concept से बहुत ही जल्दी, ज्यादा calculation ना करते हुए, हम आराम से age के कुछिनों को निकाल सकते हैं, गाईज मैं उम्मीद करता हूँ की, आज का session बहुत ही पसंद आया होगा, और इस concept से हम ज्यादा calculation ना करते हुए, जल्दी से जल्दी question निकाल सकते हैं, गाईज, like, share and subscribe the channel, थैंक यू,